इस लेक्चर में हम Exercise 1.3 स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो Exercise 1.3 में हम लोग Addition और Subtraction of matrices पढ़ेंगे, यानी पढ़ेंगे कि किस तरह मैट्रिसेस को प्लस करें और उनकी किस तरह Subtraction करें। तो आप फर्स्ट देख लें Exercise 1.3 के पहले सवाल में ये हमारे पास गिवन मैट्रिसेस है। मैट्रिक्स ए इसके बराबर है टू, बी, सी, डी और ई। ये हमारे पास पांच मैट्रिसेस गिवन है और हमने वन बाय वन इनकी Addition मालूम करनी है। तो देख ले, देखिए आप फर्स्ट ऑफ ऑल हमने फर्स्ट पार्ट में मालूम करना है ए प्लस बी। तो याद रखिए कि जब भी मैट्रिक्स को हम प्लस करेंगे तो उनकी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को आपस में प्लस करेंगे, और कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स क्या है हमने लास्ट चैप्टर में, इससे पहले वाले चैप्टर्स में, लेक्चर्स में डिस्कस किए थे। तो आज जो पहला पार्ट है ए प्लस बी मालूम करेंगे। ए प्लस बी जिस पैटर्न पे इन मैट्रिक्स की सिंबल्स है उसी पैटर्न पे मैट्रिक्स को खुद रखेंगे। ये मैट्रिक्स ए है जो कि बराबर है three two seven one plus यहाँ पर है हमारे पास मैट्रिक्स बी, देख ले ये मैट्रिक्स ए था तो मैंने मैट्रिक्स ए लिख लिया, उसके बाद प्लस साइन, फिर अब मैट्रिक्स बी, मैट्रिक्स बी को लिखते हैं थ्री सिक्स माइनस वन फोर। अब आपने क्या करना है कि इनकी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को प्लस करेंगे। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट का मतलब क्या है कि पहले एलिमेंट को पहले एलिमेंट के साथ, दूसरे को दूसरे के साथ, थर्ड को थर्ड के साथ और फोर्थ को फिर फोर्थ के साथ। तो आप देख लें कि ये फर्स्ट एलिमेंट यहाँ पर थ्री है और यहाँ पर फर्स्ट एलिमेंट क्या है थ्री, थ्री और थ्री को प्लस करेंगे तो क्या बनेगा सिक्स। उसी तरह यहाँ पर टू और सिक्स का जो प्लस है वो क्या बनेगा एट। यहाँ पर प्लस वन है, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर सेवन है, यहाँ पर प्लस माइनस वन, तो यहाँ पर ये क्या होगा सेवन, इस तरह सेवन, ये प्लस माइनस माइनस सेवन में से वन जाएगा तो क्या बचेगा सिक्स। ये वन, ये फोर, वन प्लस फोर हमारे पास क्या बनेगा फाइव। ये है आपके पास पहले पार्ट का सवाल, ठीक है, A plus B. Number two देख ले, इसमें आप सेकेंड पार्ट में हमसे पूछा है कि आप मालूम करें A minus B plus C. अब पहले सवाल में दो मैट्रिक्स होते थे, अब यहाँ पर क्या है तीन मैट्रिसेस है, तो इसमें भी कोई इशू नहीं है, आप सिर्फ उसी सीक्वेंस को कैरी करें A minus B plus C. Matrix A, first of all matrix A है तो ये किसके बराबर है थ्री टू सेवन वन माइनस, उसके बाद हमारे पास है matrix B which is equals to three six minus one four. उसके बाद हमारे पास है प्लस मैट्रिक्स सी जो कि बराबर है फोर थ्री टू फोर।
आप एक साथ भी आप कर सकते हो, एक एक्स्ट्रा स्टेप भी कर सकते हो, ठीक है। एक स्टेप करेंगे ताकि हमारे लिए आसान हो। A minus B plus C, तो आप देख ले पहले मैट्रिक्स में जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट है, फर्स्ट एलिमेंट है थ्री, ये माइनस वन है तो क्या होगा ये माइनस थ्री, और इस मैट्रिक्स क्या होगा प्लस फोर। ये तीनों मैट्रिक्स के फर्स्ट कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स। आप दूसरे पे जाते हैं, यहाँ पर क्या है टू, यहाँ पर क्या होगा प्लस माइनस माइनस सिक्स, और यहाँ पर हमारे पास क्या है प्लस थ्री। ये सेकेंड कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स का हो गया। थर्ड पे आते हैं सेवन, ये दोनों माइनस माइनस प्लस वन और ये दोनों प्लस टू। उसी तरह लास्ट पे यहाँ पर जो है वो है one plus minus minus four और यहाँ पर हमारे पास क्या है प्लस फोर। अब इनको ऐड करते हैं A minus B plus C, तो आप देख सकते हैं ये प्लस थ्री और ये माइनस थ्री दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेगा, पर बचेगा फोर। यहाँ पर ये है plus two plus minus six में से प्लस टू जाएगा तो क्या कितना बचेगा माइनस फोर, और माइनस फोर में से प्लस थ्री माइनस करेंगे तो कितना बचेगा माइनस वन। आप सिंपली इस तरह भी कर सकते हैं कि ये प्लस टू और प्लस थ्री मिल के प्लस फाइव बनाएंगे, जब माइनस सिक्स में से प्लस फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बचेगा माइनस वन। यहाँ पर सेवन और वन बनता है eight, eight plus two ten. यहाँ पर minus four plus four cancel out each other, तो यहाँ पर क्या बचेगा वन। ये आपके पास हो गया क्या A minus B plus C, ये सेकेंड पार्ट। अब आप इसका <clears throat> third part fourth part सभी ऐसे होते हैं, ठीक है। आप फिफ्थ पार्ट देख ले, फिर बाकी रिमेनिंग पार्ट्स आपके लिए फिर होमवर्क रख रहा हूँ मैं। नेक्स्ट सेम क्वेश्चन का आप नंबर फाइव पार्ट देख ले, जिसमें है हमने मालूम करना है D plus E. So D plus E मालूम करने के लिए क्या करेंगे कि D plus E इसी सीक्वेंस को रखेंगे। सबसे first of all matrix D को लिखेंगे, लेंगे, वहाँ पर क्या है two one minus two four three one plus, उसके बाद matrix E minus one two four one three five, plus करेंगे इनको। D plus E क्या बनेगा टू, यहाँ पर प्लस माइनस क्या होगा माइनस वन, इसका सेकेंड एलिमेंट वन, इसका सेकेंड एलिमेंट प्लस टू, इसका थर्ड एलिमेंट ये माइनस टू और यहाँ पर ये प्लस फोर। नेक्स्ट <clears throat> इस रो पे आते हैं, यहाँ पर है फोर और यहाँ पर है प्लस वन।
ठीक है, यहाँ पर सेकेंड एलिमेंट है थ्री और यहाँ पर भी है प्लस थ्री, लास्ट यहाँ पर है वन और यहाँ पर है plus five. D plus A, two में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन, ये दोनों थ्री, यहाँ से प्लस फोर में से माइनस टू जाएगा तो प्लस टू, ये दोनों मिलके बनाएंगे फाइव, ये सिक्स और यहाँ पर भी सिक्स। तो इसके साथ ये फिफ्थ पार्ट भी हो गया। तो ये क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, आप फिर क्वेश्चन नंबर टू चला फिर नेक्स्ट लेक्चर में। ओके।